ये जो मेरे हाथ में इस वक्त आप देख रहे हो कोई ऐसी वैसी चीज नहीं है, बहुत कमाल की चीज है भैया। इसको पहन के गाने सुन सकते हो, इसको पहन के आप वॉक वॉक में जा सकते हो, इसको पहन के कॉल्स दे सकते हो, और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इनको पहन के ना बड़ी अमीरों वाली फील आती है।
तो प्रॉब्लम क्या है?
प्रॉब्लम यह है कि भाई देखो, AirPods को किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत तो नहीं है, लेकिन इनको खरीदने के लिए आपको बहुत अमीर होना पड़ता है, क्योंकि इंडिया में इस वक्त एप्पल चार तरह के AirPods बेच रहा है, जिनमें जो सबसे सस्ते वाले हैं AirPods सेकंड जनरेशन, उनकी प्राइस शुरू होती है पंद्रह हजार रुपए से, और जो सबसे महंगे हैं AirPods Pro Max, उनकी प्राइस जाती है साठ हजार रुपए तक। तो यानी आपको इस वक्त अगर इंडिया में एप्पल के AirPods खरीदने हैं तो आपके पास कम से कम पंद्रह हजार रुपए होने चाहिए। बट अब ये बहुत जल्दी चेंज होने वाला है। नाइन टू फाइव मैक की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग एप्पल एक सस्ते AirPods पर काम कर रहा है और इनका नाम होगा, no points for guessing, Apple AirPods Lite. वैसे ऐसी भी रख सकते थे, शायद अभी भी रख दें, बट इंपॉर्टेंट ये है कि एप्पल एक वाकई में सस्ते AirPods पे काम कर रहा है और इन्हें जल्दी लॉन्च कर सकता है। अब अगर मैं लॉजिकली सोचूं तो इनकी जो प्राइस होगी वो ऑब्वियसली सेकेंड जनरेशन AirPods से कम होगी, यानी 10 से बारह हजार रुपए के आसपास AirPods Lite या SE लॉन्च हो सकते हैं। ये बिल्कुल मेरा अजम्पशन है, अभी तक एप्पल ने इसके ऊपर ऑफिशियली कुछ भी नहीं बोला है, तो हो सकता है एक्चुअल प्राइस ज्यादा ही हो, बट करंट जो हमारे पास पोर्टफोलियो है उसके हिसाब से ये प्राइस एकदम फिट बैठती है। और इसी प्राइस पर एप्पल जो है सोनी, सैमसंग, वन प्लस के जो ईयरबड्स हैं इनके साथ कंपीट कर सकता है। अब ऑब्वियस सा क्वेश्चन है, आपके दिमाग में भी आ रहा होगा कि एप्पल ऐसा कर क्यों रहा है जबकि वो टी डब्ल्यू एस सेगमेंट में अभी भी एक लीडिंग प्लेयर है। इसका रीजन भी बहुत सिंपल सा है। एप्पल का जो प्रिडिक्शन था 2022 के लिए अपनी टी डब्ल्यू एस सेल्स का, वो था 73 मिलियन यूनिट्स, जो कि 2023 में गिरकर हो चुका है 63 मिलियन यूनिट्स। तो हालांकि वो अभी भी एक लीडिंग प्लेयर है इस सेगमेंट के अंदर, बट डेफिनेटली AirPods जो सेल्स हैं उनमें थोड़ी सी गिरावट आई है। और ये इसलिए आया है कि जो ये वाले AirPods है ना, AirPods 3rd-Gen जो लास्ट ईयर लॉन्च हुए थे उन्नीस बीस हजार रुपए के आसपास, इनकी उतनी ज्यादा डिमांड इंडिया में या फिर दूसरे मार्केट से भी देखने को नहीं मिली। तो एप्पल ये वाला गैप कैसे फिल करे, उन सेल्स फिगर को कैसे मैच करे, again no points for guessing, Apple AirPods Lite. अब ऑब्वियसली ये प्रीमियम टी डब्ल्यू एस नहीं होने वाले हैं, तो इनके अंदर top of the line specifications या फीचर्स भी नहीं मिलेंगे। तो सबसे पहले Active Noise Cancellation या फिर ANC goes out of the equation. वो एनीवे आपको जो ओपन फिट डिजाइन वाले AirPods हैं उनमें वैसे भी नहीं मिलता, और यहाँ पर क्योंकि प्राइस कम है तो एक्सपेक्ट करना भी नाइंसाफी होगी। इसके अलावा शायद इन ईयर टिप्स भी ना मिले, क्योंकि देखो ऑलरेडी जो थर्ड जेन और सेकंड जेन AirPods हैं तो पंद्रह और बीस हजार रुपए के आते हैं, उनमें भी ओपन फिट डिजाइन है, ईयर टिप्स नहीं दिए हुए, तो बहुत बड़ा सरप्राइज मेरे लिए होगा अगर दस बारह हजार रुपए के AirPods के ऊपर एप्पल ईयर टिप्स दे दे। एक और फीचर जो यहाँ पर मिसिंग रहेगा वो होगा Spatial Audio. अब एप्पल ने इस पे बहुत इन्वेस्ट करा है, काफी हल्ला भी मचाया है, 360 ऑडियो एक्सपीरियंस के बारे में इतनी बात होने लगी है, बट अगेन अगर आप प्राइस कम करना चाहते हो तो आपको इस वाले फीचर को भी स्किप करना होगा। हो सकता है आपको AirPods Lite में कोई आईपी रेटिंग भी ना मिले, डिजाइन भी जो है इनफैक्ट वो हो सकता है कि मोर और लेस कुछ ऐसा ही जो ये थर्ड जेन AirPods हैं ऐसा ही हो। इनफैक्ट शायद स्टेम वगैरह थोड़ी बहुत लंबी भी देखने को मिल सकती है, बट यस मोर और लेस इसी वाले डिजाइन के अंदर AirPods Lite SE हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है एप्पल ये नए AirPods 2023 में यानी इसी साल के एंड तक लॉन्च कर दे। तो चलो अच्छी बात कम से कम यह है कि जिन लोगों को AirPods का शौक है या जो हमेशा खरीदना चाहते थे बट प्राइस की वजह से नहीं खरीद पाए, उनके पास एटलीस्ट एक ऑप्शन आ जाएगा जो उनके बजट में हो। बाकी आप लोग मेरे को कमेंट करके बताओ आपको क्या लगता है कि ये AirPods Lite लेकर आने का डिसीजन एप्पल का सही है या नहीं। डेफिनेटली कमेंट करना, वीडियो को शेयर और लाइक भी करना।